नमस्कार, flowers and kitchen garden channel पर मैं Kavita आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। सबसे पहले मैं आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामना देना चाहती हूँ। दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएँ, आपके, आपका जीवन मंगलमय हो और ये दीपावली आपके जीवन में खुशियाँ ही खुशियाँ लेकर के आए। तो और इसी के साथ वीडियो स्टार्ट करने के साथ आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट हमेशा की तरह, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर लीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक डायरेक्टली पहुंचती रहे और इस तरीके के नए नए प्लांट्स के वीडियोस में लेकर के आती रहती हूँ तो उससे आपको जानकारी मिलती रहे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज बात करते हैं टिकोमा प्लांट के बारे में, जो कि बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है। बहुत सारे कलर्स और बहुत सारे वेरिएशंस होते हैं इसमें। और एक एज अ ऑर्नामेंटल प्लांट अगर आप कोई प्लांट ग्रो करना चाहते हैं, यानी कि ऑर्नामेंटल फ्लावरिंग प्लांट कि बस आपने लाया और ला करके रख दिया और ज़्यादा घना भी नहीं हो, इधर उधर फैले भी नहीं और आप इसे कटिंग भी करें और कटिंग करते ही आपको फ्लावर भी मिल जाए, तो ये प्लांट बहुत अच्छा ऑप्शन है। अगर आप लेकर के आए और ये ज़्यादा फैल जाए, आपने कटिंग करी तो जस्ट उसके बाद ही उसमें फ्लावरिंग बहुत ही कम ग्रोथ पर ही स्टार्ट हो जाती है। अधिकतर हमें देखना पड़ता है कि किसी प्लांट की अगर हम कटिंग करते हैं तो उसको वापस से डेवलप होने में और उसमें कलियां बनने में समय लगता है। लेकिन ये प्लांट ऐसा है कि अगर आपने नवंबर में कटिंग कर दी और उसे शेप दे दिया तो फरवरी में आपको सॉरी एक महीने बाद ही आपको बहुत अच्छी फ्लावरिंग देखने को मिलेगी। ये फ्लावरिंग कब करता है तो वो भी बता देती हूँ। एक्सट्रीमली एक महीने की जो ज़्यादा ठंड होती है, एक महीने की जो ज़्यादा गर्मी होती है और एक महीने की जो ज़्यादा बारिश होती है, जैसे सावन में बहुत बारिश होती है, तो उस समय ज़्यादा बारिश में और ज़्यादा ठंड गर्मी में ये थोड़ा स्ट्रेस में आ जाता है, यानी कि थोड़ा अपनी फ्लावरिंग को रोक देता है, क्योंकि इसे अपने आप को बचाना होता है, अपने आप को लाइव कर करके रखना होता है। ये प्लांट अमेरिका का नेटिव है, यानी कि इसका जो कहा जाए ये जो प्लांट है ये वहाँ से आया हुआ प्लांट है, ये वहाँ का नेटिव है। तो उससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हमें फ़र्क पड़ता है कि हम अपने गार्डन को किस तरीके से खूबसूरत बना सकते हैं, किस तरीके से हम अपने गार्डन में ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावर ले सकते हैं। तो इस प्लांट के बारे में मैं बता दूं कि गुच्छों में इसके फूल आते हैं और मधुमक्खियाँ, तितलियाँ और जो बटरफ्लाई सॉरी तितलियाँ और जो भी इंसेक्ट्स फल चूसक जो इंसेक्ट होते हैं वो आते हैं और इससे बहुत अट्रैक्ट होते हैं। और जो किचन गार्डनिंग करते हैं उनके लिए बेस्ट है। मैं भी करती हूँ किचन गार्डनिंग और उसके भी वीडियोज़ में डालती रहती हूँ, तो उनके लिए भी ये बहुत बढ़िया है। अब बात करते हैं इसकी, इसको किस तरीके की मिट्टी में लगाना चाहिए। तो इसे 50% मिट्टी, 50% गोबर की खाद, यानी कि आधा आधा पॉट के हिसाब से आध उस पॉट में जितना भर जाए उसका आधा गोबर का खाद, आधा मिट्टी ले लीजिए और उसमें एक चम्मच ट्राइकोडर्मा मिला दीजिए और लगा दीजिए।
बहुत ही हार्डी प्लांट है ये, कभी भी आपको शिकायत का मौका नहीं देगा या बिल्कुल भी आपको परेशान नहीं करेगा, ये पूरा गारंटी के साथ मैं कह सकती हूँ। अब इसके ऊपर फर्टिलाइज़र या केयर की बात करें तो इसे केयर के रूप में आप इसे फुल सनलाइट में प्लेस करके रखिए। इस, ये फुल सनलाइट का प्लांट है, ये अगर आपको फ्लावरिंग चाहिए तो इंडोर में आपको फ्लावरिंग नहीं देगा, या पोर्च में भी आप इसे शेड में न रखें, इसे पोर्च में भी धूप वाले एरिया में रखें जहाँ पर फुल सनलाइट आती है। इसके फर्टिलाइज़र की बात करें तो केमिकली अगर आप जाना चाहते हैं तो आप डीएपी पंद्रह दिन में एक बार दे सकते हैं। उसके बाद आप अगर ऑर्गेनिकली जाना चाहते हैं तो कंपोस्ट दीजिए हर पंद्रह दिन में एक बार, एक मुट्ठी भर के, काफ़ी होगा इस प्लांट के लिए। और अब बात करते हैं इसके इंसेक्ट की, तो इसके ऊपर इंसेक्ट काफ़ी कम आता है। चींटियाँ मैंने अधिकतर देखी है इसके ऊपर, तो चींटियों के लिए तो नीम ऑयल बेस्ट है, आप नीम ऑयल या बायो एंजाइम स्प्रे कीजिए, या केमिकली जाना चाहते हैं तो ओमाइट करके जो केमिकल इंसेक्टिसाइड आता है आप वो स्प्रे कर दीजिए। एक लीटर वन एम एल पर लीटर, हाँ मतलब एक लीटर में पानी में आप वन एम एल ओमाइट करके और उस पर स्प्रे कर दीजिए, तो इस पर कोई भी इंसेक्ट कभी नहीं आएगा। तो I hope आपको आज का ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा, ये जानकारी पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन ऑल पर प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक डायरेक्टली पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नए प्लांट के साथ, किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय श्री कृष्णा।